किस नंबर तेईस।
ओके, अब मेरी बीवी ने तो जाने से इनकार कर दिया है, मैं चलता हूँ, मेरी बस कुछ देर में फ़्लाइट है।
हसाम कहकर सबसे मिलने लगा तो हीर के दिल ने एक बीट मिस की। जब वो सबसे मिलकर अपना सामान पकड़कर बाहर निकल गया तो हीर ने अपने बाबा की जानिब देखा तो उनकी जानिब से इजाज़त मिलने पर वो जल्दी से उसके पीछे भागी। अभी वो गाड़ी में बैठने ही लगा था कि हीर उसका हाथ पकड़कर रोक गई। मुझसे मिले बगैर ही जा रहे थे क्या? मैं कुछ देर में इतनी बुरी हो गई हूँ? वो नम लहजे में पूछने लगी तो हंस करके यहाँ वहाँ देखने लगा। हसाम प्लीज़। अब की बारी आंखों से आंसू रवानी से बहने लगे तो उसे सीने से लगा गया।
तुमसे एक तो मैं
वो उसके वजूद की खुशबू को अपने वजूद में उतारने की कोशिश करता हुआ बोला, क्योंकि वो उसे बहुत मिस करने वाला था। तुम जानते हो ना ये ज़रूरी है ताकि हम हमेशा साथ रहें। वो उससे गिर्द अपना हसार तंग कर उसकी गर्दन पर नरम नरम लम्स छोड़ने लगा, जिस पर हीर की सांसें बेतरतीब होने लगी।
मैं बस एक बाप को उसकी बेटी कुछ वक्त के लिए लौटा रहा हूँ। आखिरी मंजिल तो तुम्हारी मैं ही हूँ हीर।
वो जाकर इस बात में सर हिला गई। तुम्हारे बगैर ये वक्त बहुत मुश्किल गुजरेगा हसाम।
तो फिर इस दौरान तुम लफ्ज़ रेड के और मायने ढूंढना, क्योंकि ये लव हुए है।
वो उसकी आंखों को बारी बारी चूमता हुआ बोला।
मैं जा नहीं पाऊंगा।
जब वो उसके आसार से निकलने से इनकारी होने लगी तो वो सुर्ख होती आंखों से उसे देखता हुआ बोला, क्योंकि वो जानता था अगर वो अभी नहीं गया तो वो कभी नहीं जा पाएगा और यहीं करेगा। एक बात हमेशा याद रखना, मुझे तुमसे मोहब्बत है। हीर ने कहकर वो कुछ सूरतें पढ़कर उसके ऊपर फूंक दी ताकि वह हैरियत से जाए। उसकी पेशानी चूम कर जल्दी से गाड़ी में बैठ गया, क्योंकि मज़ीद उसमें ताकत नहीं थी। हीर भीगी आंखों से उसे जाता हुआ देखने लगी। तभी शाल ने बाहर आकर उसे अपने गले से लगा लिया और उसे चुप करवाने की कोशिश करने लगी, क्योंकि उनमें बेशक लड़ाइयाँ हुई थी लेकिन है नहीं। दो साल बाद।
सर, मेरे ख्याल में आपको अपने फैसले के बारे में वापस से सोचना चाहिए।
उसे सीनियर ऑफिसर से मुखातिब होते हुए कहा।
फैसला हो चुका है एजेंट सिक्सटी सेवन, इससे तब्दीली की अब कोई गुंजाइश नहीं है।
उन्होंने सुकून से कहा।
लेकिन सर, एज काम करने का स्टाइल भी बहुत वहशियाना है।
उससे एहतजाज करना चाहा।
है वो जैसे चाहे कर सकती है। लेकिन सर, कोई लेकिन वेकिन नहीं, मत भूलो वो हमारी बेस्ट एजेंट है। मैं जान, लेकिन वो हमेशा अकेले काम करती आई है। क्या उसको ऐसे बाकी एजेंसी ग्रुप में शामिल करना ठीक होगा? क्योंकि उससे कभी टीम वर्क नहीं किया। यही तो मैं चाहता हूँ कि वो टीम वर्क करना सीखे, इसलिए तो उसे तुम लोगों के साथ इस मिशन पर भेज रहा हूँ, वरना वो अकेली ये मिशन सरंजाम दे।
वो संजीदगी से बोले।
मगर अकेले काम करने की आदी है, मैं नहीं हाल वो मानेगी।
वो मान चुकी है, अब तुम जा सकते हो।
वो आदमी लहजे में बोले तो एजेंट सिक्सटी सेवन असबात में सर हिलाकर बाहर निकल आया।
रहे हो।
दानियाल ने असरार से मुखातिब होकर कहा, जो बेंच बाइक्स की तुर्कत बना रहा था।
ने कहा मैं गुस्से में हूँ।
वो दांत पीसता हुआ बोला।
यार बस करो तुम दोनों।
इससे पहले दानियाल कुछ कह पाता, इब्तसाम ने उसे टोका। तभी
उन्होंने मिशन के बारे में तुम लोगों से कुछ बातचीत करनी है। चीफ ऑफिसर
एहसान ने आईब्रो उचकाए।
ज़रूर कोई इम्पोर्टेंट बात होगी, इसलिए ऑफिस हाल में हम सबको फौरी पहुंचना चाहिए।
दानियाल के कहने पर वो चारों ही ऑफिस की जानिब बढ़ गए। दरवाजे पर दस्तक देने पर जब उन्हें इजाज़त मिली तो अंदर बढ़ गए, जहां चीफ सिकंदर अपनी ऑफिस चेयर पर बैठे हुए थे। उन्होंने सामने मौजूद चार खाली कुर्सियों की जानिब इशारा करते हुए कहा तो वो चारों एक एक कुर्सी संभाल गए।
हमारा टारगेट गुफरान डियोन है। इस वक्त वो दुनिया का सबसे बड़ा ड्रग डीलर है और अभी उसकी नज़र पाकिस्तान पर है। इससे पहले वो हमारी नौजवान नस्ल को उसकी लपेट में ले, हमें उसे जड़ से ख़त्म करना होगा। कैसे? कोई प्लान?
इब्तिसाम ने खामोशी तोड़ते हुए पूछा।
वो सब मैं तुम लोगों के इंचार्ज के साथ डिस्कस कर चुका हूँ। तुम लोग बस अपना सामान पैक करके जाने की तैयारी करो। बाकी की बातें और दलाइल तुम लोगों को फ़्लाइट के दौरान मिल जाएंगी। अभी तुम जा सकते हो।
उन्होंने आखिरी अल्फाज दरवाजे की जानिब इशारा करते हुए कहे।
और हाँ, एक लड़की भी इस मिशन में तुम लोगों की टीम का पार्ट है।
वो जो चारों दरवाजे की जानिब बढ़ रहे थे, चीफ के अल्फाज पर उनके कदम थमे।
व्हाट? एक लड़की?
इसरार तकरीबन चिल्लाया, क्योंकि उन लोगों ने बहुत मेहनत करके अपनी एक टीम बनाई थी, जिसमें वो इस वक्त एक लड़की को हरगिज़ अफोर्ड नहीं कर सकते थे।
हाँ, एक लड़की। इसका मतलब क्या है?
इस बार ज़ीशान ने पूछा।
उसने किसी और टीम के साथ काम करने से इनकार कर दिया है। वो सिर्फ तुम लोगों के साथ काम करना चाहती है। वैसे भी उसका पागलपन और गुस्सा कोई और टीम हैंडल नहीं कर सकती। ये पावर तुम अल्फा में ही है।
चीफ ने आराम से कहा, जबकि वो हैरत से उसे देखने लगे।
लेकिन सर, इस वक्त अचानक से एक लड़की की एंट्री हमें और हमारे काम को सुस्त कर देगी।
दानियाल ने एक और वजह पेश की।
वो नहीं, तुम लोग ज़रूर उसे सुस्त कर दोगे।
वो पुरएतमाद लहजे में अपने चेहरे पर इस्तिहज़ाइया मुस्कुराहट सजाते हुए बोले तो उन चारों ने चौंक कर उनकी जानिब देखा कि ऐसा क्या है जो वो जानते हैं और वो लोग नहीं।
इसका मतलब क्या था? हम उसे सुस्त कर देंगे। हम यानी अल्फ़ा। फॉर गॉड सेक, हम इस एजेंसी के बेस्ट एजेंट्स हैं।
इब्तिसाम ने गुस्से से कपड़ों को अपने ब्रीफकेस से फेंकते हुए कहा।
यार, हम सभी गुस्सा हैं, लेकिन कपड़ों पर क्यों निकाल रहा है ये गुस्सा?
इसरार ने अपने कपड़े पैक करते हुए कहा।
लेकिन सर ने उस एजेंट का कोई नाम या कोड नंबर भी नहीं बताया जिससे पता चले आखिर ये हस्ती है कौन, क्योंकि सर जैसे बोल रहे थे वो ज़रूर बेस्ट होगी।
दानियाल ने अपने बालों में हाथ फेरते हुए कहा।
जहाँ तक मैं बाकी एजेंट से मिला हूँ, मैंने आज तक किसी भी ऐसे एजेंट को नहीं देखा जो हम लोगों से बेस्ट हो।
इब्तिसाम ने सोचते हुए कहा।
हम्म, एजेंट फिफ्टीन के बारे में क्या ख्याल है?
ज़ीशान ने आहिस्ता से पूछा।
ओ प्लीज़, एजेंट फिफ्टीन का कोई वजूद नहीं है। ये सिर्फ एक कहानी है जो चीफ सिकंदर हमको जोश और जज्बा पैदा करने के लिए सुनाते हैं।
इब्तिसाम ने अपने ब्रीफकेस की ज़िप बंद करते हुए कहा।
और वैसे भी कोई सोलो एजेंट यहाँ काम नहीं करता, हमारी एजेंसी उसके सख्त खिलाफ है। एजेंट ट्वेंटी थ्री को ही ले लो, उससे बेस्ट मेरा नहीं ख्याल इस दुनिया में कोई है, लेकिन उसे भी मजबूरन टीम वर्क ही करना पड़ा है और आज वो हमारा इंचार्ज है, इसलिए मेरा नहीं ख्याल एजेंट फिफ्टीन कोई है यहाँ।
इसरार ने दलाइल पेश किए।
हम्म, उस एजेंट को ज़रूर उसकी टीम ने बाहर निकाल दिया होगा, तो चीफ ने पकड़कर उसे हमारे साथ शामिल कर दिया।
ज़ीशान ने शर्ट बदलते हुए दलाइल पेश किए।
ये सही है, एक टूटा हुआ एजेंट हमारी टीम में आ गया है। कसम से अगर उसकी वजह से हमें किसी मसाइब का सामना करना पड़ा तो मैं यकीनन उस एजेंट को दुश्मनों के दरवाजे के बाहर ही फेंकाऊंगा। वो जाने और ये जाने।
इब्तिसाम ने लब चबाते हुए कहा।
तुम ना भी फेंको, एजेंट ट्वेंटी थ्री लाजमी फेंक देगा। तुम जानते हो उसे हर चीज़ परफेक्ट चाहिए होती है, ज़रा सी भी गलती उसे बर्दाश्त नहीं। हम्म, जालिम है वो।
इसरार ने भी दानियाल से हामी भरते हुए कहका लगाया।
चलो चलते हैं अपनी मंजिल की जानिब।
इब्तिसाम ने कहा तो वो चारों अपने ब्रीफकेस पकड़कर बाहर की जानिब बढ़ गए। अल्फ़ा टीम। जब वो लोग जेट से कुछ फासले पर खड़े हो गए तो चीफ उन सबको मुखातिब किया।
जी सर।
वो शख्स ज़ुबान में एहतराम से बोले तो चीफ ने एक एजेंट को उन सब का सामान जेट में रखवाने का इशारा किया।
वो लड़की किधर है?
इसरार ने दानियाल से सरगोशी नुमा पूछा।
यकीनन इस वक्त वो अपने जूते और ब्यूटी प्रोडक्ट्स बैग में घुसने की कोशिश कर रही होगी।
दानियाल के जवाब पर इसरार ने अपने लबों पर दांत रखकर अपनी हंसी को दबाया।
एजेंट एटी वन तुम लोगों की फ़्लाइट में होगा, जो तुम लोगों को मिशन के बारे में कुछ मालूमात देगा।
उन्होंने एजेंट की जानिब इशारा करके बताया तो वो सब लोग असबात पे सर हिलाकर जेट की जानिब बढ़ गए। अभी वो सीढ़ियाँ क्रॉस ही करने लगे थे कि उन सब की तवज्जो बूट की नर्म चाप ने खींची। उन सब ने पलट कर सामने से आती लड़की को देखा जिसके चेहरे पर मेकअप नाम की कोई चीज़ नहीं थी। वो ब्लैक रंग की जीन्स साथ शर्ट गले में मफलर लिए हुए थी, जबकि गोल्डन बाल हाई टेल में कैद थे, जबकि उसकी डार्क ब्राउन आंखें यहाँ वहाँ ऐसे दिख रही थीं जैसे अभी उसी वक्त शिकार करने को बेताब हूँ। हम इस मिशन को मुकम्मल करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। वो उन चारों को इग्नोर करके चीफ से रूबरू होकर पुरयकीन लहजे में बोली।
गुड जेंटलमैन, अपनी नई टीम मेंबर से मिलो जो
वक्ती तौर पर
इस मिशन में तुम लोगों की साथी है।
चीफ ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा।
इसका कोई नाम भी है या नहीं?
इसरार ने तजस्सुस से पूछा, लेकिन उसके लहजे में बोरियत झलक रही थी।
जिसकी बात कर रहे हो वो तुम्हारे सामने है।
वो झुलसते हुए लहजे में बोली।
इसका नाम है।
चीफ जो उन सबको इग्नोर करके वापस बोलने लगे थे, उनके अल्फाज को वापस से उस एजेंट ने टोकते हुए आली लहजे में कहा, एजेंट फिफ्टीन। उसके अल्फाज सुनकर वो सकते के आलम में मुंह खोले उसे देखने लगे।
<laughs> नाइस जोक। अब सच में बताओ तुम्हारा नाम क्या है?
इब्तिसाम ने संभल कर कहा, है मेरे नाम से तुम लोगों का कोई सरोकार नहीं है। तुम लोगों के लिए मेरा नंबर जानना ज़रूरी है और वो पंद्रह है। वो सख्त लहजे में कहकर उन लोगों को देखने लगी जो मशकूक निगाहों से उसे ही देख रहे थे। अगले दस मिनट में तुम जेट के अंदर मौजूद नहीं हुए तो ये तुम्हें साथ लिए बगैर ही उड़ जाएगा। वो दो टोक लहजे में बोली।
ओह, तो इसका मतलब तुम ये मिशन अकेले करोगी, हम सब के बगैर?
इब्तिसाम तंज़िया मुस्कुराहट अपने चेहरे पर सजाते हुए बोला, बाकी सबको नहीं, सिर्फ तुम्हें अकेले को छोड़कर चली जाऊंगी। वैसे क्या तुम मेरा नंबर भूल गए हो? मुझे तुम लोगों की कोई ज़रूरत नहीं, मैं अकेले ही मिशन कर सकती हूँ। मैं इस वक्त जो तुम लोगों के साथ हूँ इसकी वजह वो है। उसने चीफ की जानिब इशारा करते हुए कहा तो इब्तिसाम ने गुस्से से उसे देखने लगा, जबकि वो भी पुरतपिश निगाहों से बगैर पलकें झपके उसे देखने लगी। जब उन दोनों ने हार मानने से इनकार कर दिया तो हवा में गूंजते एक कहकहे ने उन दोनों की तवज्जो खींची, जो कि इसरार ने मारा, जो इब्तिसाम के बगल में खड़ा था।
I like her.
इब्तिसाम के घूरने पर उसने अपनी हंसी दबाई। मुझे लगता है अभी भी तुम्हें मेरे नंबर पर नहीं भरोसा। अगर मुझ पर नहीं यकीन तो चीफ से पूछ लो, तुम लोगों के सामने ही खड़े हैं। वो रोब से बोली तो सबकी निगाहें चीफ की जानिब उठी।
एक बात तुम लोग एजेंट फिफ्टीन के बारे में याद रख लो, वो कभी झूठ नहीं बोलती। लेकिन तुम सिर्फ फिफ्टीन नंबर का इस्तेमाल कर रही हो।
लड़कों ने एहतजाज किया।
ये एजेंट फिफ्टीन ही है जिसने नाकाबिले यकीन तीन मिशन अकेले मुकम्मल किए हैं, जो जुल्म के अंधेरों में जाकर जालिम के सीने चाक करके उनकी हंसी हद का खात्मा करके आई है।
इससे पहले बहस ज़्यादा बढ़ती, चीफ साहब ने फ़ख्र से कहा तो उन चारों ने अपना थूक निगला, क्योंकि उन्हें लगता था ये मिशन चीफ लोगों ने खुद ही मुकम्मल किए हुए हैं। ऐसे ही एजेंट पंद्रह की कहानियाँ सुनाते रहते। अब तुम लोग मुंह खोले यहाँ खड़े रहोगे या अंदर भी चलोगे? आईब्रो उचकाकर बोली तो वो लोग होश में आए।
तुमने अपनी पहचान छुपा कर क्यों रखी हुई है?
इसरार ने अपने ज़हन में उभरता हुआ सवाल पूछा। क्योंकि सीक्रेट एजेंट्स का यही काम होता है। वो कंधे उचकाते हुए बोली।
मगर तुम्हारा नाम किसी भी रॉयल पर नहीं है, नाम तो पता होना चाहिए ना।
ज़रूरी नहीं, वो कहकर सीढ़ियाँ क्रॉस करने लगी। एक मिनट, तुम लोगों का इंचार्ज एजेंट ट्वेंटी थ्री किधर है? वो दरवाजे से पलट कर पूछने लगी।
वो यहाँ नहीं है इस वक्त।
इब्तिसाम बोला तो अफसोस से सर हिलाने लगी। मैंने सुना था अल्फ़ा से ज़्यादा बेस्ट कोई नहीं। हम्म, अब मुझे शक हो रहा है। जिसका इंचार्ज इतना लापरवाह हो, टीम का तो फिर अल्लाह ही हाफिज़ है। वो तंज़िया बोली तो वो चारों अपनी मुट्ठियाँ भींच गए।
अगर तुम जालिम के सीने चाक करती हो तो वो उनके दिलों को अपने ही हाथों में मसल देता है। वो ऐसी आग है जो सब जलाने की हिम्मत रखता है। जानती हो, लोग सिर्फ उससे अपने महबूब से इश्क करते हैं, लेकिन वो अपने दुश्मनों से भी इश्क करता है जो कि रेड है।
दानियाल जो तब से चुप था, बात उसके कैप्टन पर आई तो एक एक लफ्ज़ चबाकर बोला,
वो हमसे पहले वहाँ मौजूद होगा, तुम फिक्र मत करो।
वो जो खामोशी से सुन रही थी उसकी तवज्जो ज़ीशान की पुरएतमाद आवाज़ से खींची। चलो चल कर देख लेते हैं। वो कहकर आगे बढ़ गई तो वो भी उसकी पुश्त को घूरते हुए अंदर बढ़ गए। कुछ ही देर में जेट ज़मीन से हवा में उड़ने लगा और बादलों से बातें करने की कोशिश करने लगा। तुम्हें पता है तुम कहाँ जा रहे हो?
एजेंट फिफ्टीन ने इब्तिसाम से मुखातिब होकर पूछा जो कि ड्राइविंग कर रहा था।
ऑफ कोर्स।
वो उससे घूरते हुए बोला, हम्म, मुझे लगता है तुम्हारी बजाय मुझे ड्राइविंग करनी चाहिए। वो उससे मशवरा देने लगी।
अपने मशवरे अपने पास ही रखो और प्लीज़ खुदा के लिए अब कुछ मत बोलना।
उससे छोटे हुए बोला तो वो लंबा सांस खींचकर विंडो से बाहर देखने लगी। टीम वर्क, टीम वर्क। वो उसकी माला अपने ज़हन में जपते हुए खुद को रिलैक्स करने लगी। तभी उसने देखा वो लोग वो गली छोड़ गए हैं जिनमें उन लोगों ने टर्न लेना है, लेकिन वो कुछ बोलने की बजाय खामोश रही। चालीस मिनट के बाद
मुझे लगता है हम लोग खो गए हैं।
इसरार के कहने पर पंद्रह अपनी आंखें घुमा कर रह गई।
हाँ, हम लोग फीडर पीते नन्हे काके हैं जो खो गए हैं।
दानियाल ने चिढ़ते हुए कहा तो इसरार उससे घूर कर रह गया।
चुप रहो दोनों, अभी तो वो गली नहीं आई जहां हमें मुड़ना है।
इब्तिसाम ने तपे हुए लहजे में कहा, हम लोग वो रास्ता गुजार कर आगे आ गए हैं। वो सुकून से बोली।
व्हाट?
इब्तिसाम हलक के बल चिल्लाकर ब्रेक के ऊपर अपना पाँव रख गया, जब इसकी वजह से उन लोगों के सर टकराते टकराते बचे। हम्म, हम वो रास्ता छोड़ आए, वो सफाकी से बोली।
कितनी देर पहले?
तकरीबन चालीस।
व्हाट? तुमने पहले क्यों नहीं बताया?
वो बेयकीनी से बोला, क्योंकि तुमने कहा था चुप रहो। वो मासूमियत से बोली। वो अपने बालों में हाथ फेर कर रह गया।
कसम से तुम यूनिक हो, तुम्हें सच में हमारे अलावा कोई टीम बर्दाश्त नहीं कर सकती।
इसरार ने कहकहे लगाते हुए कहा, यूनिक किस तरह? मतलब टूटा हुआ दिल जिससे मसाइब पैदा किए तो उसे दुश्मनों के दरवाजे पर ही छोड़ाओगे? उसके पूछने पर उन सब ने शौक से उसकी जानिब देखा।
तुम्हें कैसे पता है?
दानियाल ने हैरत से पूछा। मेरे अपने सोर्सेज से। वो नरमी से बोली तो वो लोग इम्प्रेस होती निगाहों से उसे देखने लगे क्योंकि वो बिल्कुल अलग और अनोखी थी।
तुम अपने इन सोर्सेज के बारे में मुझे भी बता दो।
ज़ीशान ने इम्प्रेस होते हुए पूछा। हरगिज़ नहीं, वो कहकर वापस विंडो से बाहर देखने लगी और कुछ ही देर बाद सही रास्ता मिलने पर वो लोग एक घर के सामने खड़े थे जो कि दो मंजिला था। वो अपना सामान लेकर ऊपर वाले फ्लोर पर चली गई। वैसे ज़ीशान, तुम लोगों के इंचार्ज का नामो निशान नहीं यहाँ? वो उसे चैलेंज करती निगाहों से देखते हुए पूछने लगी।
फिक्र मत करो, जल्द तुम दोनों आमने सामने होगे।
वो मुस्कुराते हुए कहकर अपने रूम की जानिब बढ़ गया। इतने से सफ़र के दौरान उन्हें यकीन हो गया था वो बेस्ट है और मुख्तलिफ, इसलिए ना चाहते हुए भी उन तीनों के दिलों में उसके लिए एहतराम पर आया था। वेट है मुझे उस पल का बहुत शिद्दत से। वो खुद से बड़बड़ा कर ब्रीफ केस से कुछ कपड़े निकाल कर वॉशरूम में तब्दील करने चली गई। अभी वो फ्रेश होकर बैठी ही थी कि उसकी तवज्जो दरवाजे पर होती दस्तक ने खींची।
एजेंट ट्वेंटी थ्री ने तुम्हें बुलवाया है, तुम इस टीम में नहीं हो, वो इस सिलसिले में तुमसे कुछ बातचीत करना चाह रहा है। इससे कॉरिडोर से मुड़कर जो सेकंड रूम है वो उसका ऑफिस है।
दानियाल इन्फॉर्म करके चला गया तो वो अपने लब चबाकर कुछ देर वहाँ ही खड़ी रही, फिर छोटे छोटे कदम उठाकर ऑफिस की जानिब बढ़ गई। दरवाजे पर दो दफ़ा दस्तक देकर वो अंदर दाखिल हो गई, मगर वहाँ ऑफिस चेयर पर कोई भी नहीं था। इससे पहले वो पलटती कोई उसे पुश्त से अपनी बाहों के असार में भर गया।
जानी पहचानी खुशबू महसूस करके वो अपनी चीख को रोकने के लिए अपने लबों को दांतों के नीचे दबा गई। फिर इससे ज़ोर से उसके सीने पर अपनी कोहनी मारी, जिसकी वजह से उसकी गिरफ्त मामूली सी हल्की पड़ी। तो वो उसका फ़ायदा उठाकर अपनी बैक पॉकेट से पिस्टल निकाल कर उसके सीने पर रखकर उसे दरवाजे के साथ ही लगा गई।
ओ वाह मेरी जंगली शेरनी।
वो हाथों को सरेंडर करते हुए पिस्टल की जानिब इशारा करता हुआ बोला, जो उसके सीने पर रखा हुआ था। जो आप कर रहे हैं वो इंतहाई नॉन प्रोफेशनल है। उसकी डार्क ब्राउन आंखों से उसकी गोल्डन ब्लूइश आंखों में देखती हुई बोली।
मैं तो बस चेक कर रहा था तुम कितनी हाजिर दिमाग हो।
वो उसके चेहरे की जानिब झुकता हुआ बोला तो एजेंट पंद्रह ने उसके सीने पर पिस्टल का प्रेशर बढ़ाया। अपनी हद में रहकर बात करें। वो एक एक लफ्ज़ चबा कर बोली तो वो उसकी आंखों में देखते हुए थोड़ा सा नीचे की जानिब झांकने लगा ताकि अपना पिस्टल निकाल सके। मगर वो उसकी सोच को पढ़ते हुए उसका हाथ पकड़कर दीवार के साथ लगा गई और चैलेंजिंग निगाहों से उसकी तरफ देखने लगी।
मैंने कहा था चीफ को ये आइडिया ठीक नहीं है, तुम्हारे साथ मैं सिर्फ बहकूंगा और कुछ नहीं।
वो उसकी आंखों में देखते हुए बोला, फिर बगैर उसे समझने का मौका दिए उसके पिस्टल वाले हाथ को पकड़कर घुमाया तो उसकी पुश उसके सीने से आ लगी, जबकि वो दूसरे हाथ से अपनी पिस्टल निकाल कर उसे कनपटी पर रख गया।
तुमने सब सीखा लेकिन ये नहीं सीखा कि इमोशनली किसी के झांसे में नहीं आते। देखो तुम्हारी मामूली सी गलती तुम्हें कहाँ ले आई है।
वो उसे कान में सरगोशी नुमा बोला तो उसकी सांसों की तपिश अपनी गर्दन पर महसूस करके वो तड़प उठी। असम, वो उसके सीने से अपने सर की पुश को लगाते हुए इंतहाई प्यार से बोली।
हीर,
वो कहकर उसके कान की लो को चूम गया तो हीर ने फुर्ती से पलट कर वापस से पिस्टल उसके दिल पर रख दिया। कसम से अब कोई गुस्ताखी की तो मैं ये गोली तुम्हारे दिल में उतार दूंगी। वो लाल गुलाबी पड़ती संजीदगी से बोली।
कसम से।
वो कहकर अपने हाथ में मौजूद पिस्टल की नाक से उसके चेहरे को सहलाने लगा। ऑफ कोर्स आपको शर्म आनी चाहिए, ये जगह प्रोफेशनली वर्क करने की है और आप ये सब। वो उसे घूरते हुए बोली जबकि उसका दिल ज़ोरों शोर से धड़कने लगा।
ओके, फिर मुझसे बीच पर मिलो, यहाँ से एक घंटे का सफ़र है, मैं तुम्हारा वहीं इंतज़ार कर रहा हूँ। अब तुम जा सकती हो।
वो कहकर उसके चेहरे से पिस्टल हटा गया। मुझे ऑर्डर्स देने की आदत नहीं, वो पथरीले लहजे में बोली।
तो मेरी जान डाल लो यहाँ इस मिशन में, मैं ही तुम्हारी टीम का इंचार्ज हूँ, मिस वाइल्ड एजेंट फिफ्टीन।
वो मुस्कुराते हुए बोला तो वो उससे घूर कर रह गई।
Fifty eight minutes रह गए हैं, लगता है तुमने मुझे इतना मिस नहीं किया जितना मैं करता आया हूँ।
वो संजीदगी से बोला। वो एक नज़र उसे देखकर अपनी पिस्टल वापस अपनी जेब में डालकर वहाँ से चली गई।
और हाँ, प्लीज़ रेड लिबास पहनना।
इससे पहले वो निकल जाती उससे नई फरमाइश की तो उसे घूर कर वहाँ से चली गई।
जब वो बीच पर पहुंची तो पर्दों का एक छोटा सा कॉटेज बना देखकर उसकी सांसें थमी, जबकि हर कदम के साथ उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा, जबकि हथेलियां नम होने लगी। तभी उसकी निगाह हसाम पर पड़ी जो कि उस कॉटेज से बाहर निकला था। वो इस चांदनी रात में इतना प्यारा लग रहा था कि सांस रोके उसे देखने लगी। जब उन दोनों की निगाह आपस में टकराई तो उन दोनों के लिए आसपास की दुनिया रुक गई। हीर भागते हुए जाकर उसके सीने से जा लगी, जो वो हंसते हुए उसे ज़मीन से ही उठा क्या।
I miss you, I miss you so much. मुझे यकीन नहीं हो रहा फाइनली तुम मेरी बाहों में हो। मैं तुम्हें महसूस कर सकता हूँ।
उसे वापस ज़मीन में खड़ा करके उसके वापस अपने सीने में भींचे हुए बेसब्री से कहने लगा, हसाम मैंने भी तुम्हें बहुत मिस किया है, बहुत ज़्यादा। ये दो साल मेरे लिए भी बहुत मुश्किल थे, बहुत ज़्यादा। ऐसा कोई लम्हा नहीं जब तुम याद नहीं आए। वो जब दुनिया के लिए बहुत मजबूत बन चुकी थी, उसका हसाम मिलते ही वापस से कमज़ोर पड़कर कहते हुए रो पड़ी थी।
प्लीज़ रोना नहीं, तुम तो अब मेरी जंगली शेरनी हो एजेंट फिफ्टीन।
वो फ़ख्र से कहते हुए उसके चेहरे से आंसू चुनने लगा तो नम आंखों से मुस्कुरा दी।
वैसे पाकिस्तान ही क्यों चुना?
वो उसका हाथ पकड़कर कॉटेज के अंदर ले जाता हुआ बोला, पहली वजह क्योंकि तुम पाकिस्तानी सीक्रेट एजेंट हो, और दूसरी वजह मैंने पाकिस्तान में अपनी ज़िंदगी के बाईस साल गुजारे हैं। तुम जानते हो वैसे तो हम लोग वर्ल्ड वाइड लोगों की खिदमत कर रहे हैं, लेकिन मैं अपनी पहचान अपने मुल्क से भी बनाना चाहती हूँ जैसे तुमने बनाई है। मैं कुछ स्पेशल यहाँ से करना चाहती थी और ऐसा करने से हम दोनों एक दूसरे के साथ और ज़्यादा रह सकते हैं। वो आहिस्ता आहिस्ता कहने के बाद उसकी ठोड़ी पर अपने लब रख गई। वैसे तो हाजिक भी पाकिस्तानी स्नाइपर एजेंट है, उसका कोड क्या है? वो अपने जहन में उभरता सवाल पूछने लगी क्योंकि उसने ये दो साल सबसे कट ऑफ होकर गुजारे थे।
हाजिक का सिक्सटी सेवन है।
वो उसके सराबे को अपनी निगाहों में बसाते हुए बोला, जो रेड फ्रॉक में काफ़ी खूबसूरत लग रही थी। हसाम, तुमने कहा था जब हमारी अगली मुलाकात हो तो मैं तुम्हें बताऊं रेड लफ्ज़ किस किस चीज़ में नुमाया करता है। हसाम ने जब ज़मीन पर बिछे वाइट कपड़े पर बैठकर हीर को खींचकर अपनी गोद में बिठाया तो उसकी गर्दन के गिर्द अपनी बाजू हायल करते हुए पूछने लगी।
हम्म बताओ क्या माने हैं?
वो उसके बालों में अपना चेहरा छुपाकर उसकी खुशबू से अपने सांसों को महकाने लगा, क्योंकि पिछले दो सालों से वो उस खुशबू को मिस करता आया था। लेकिन हीर के लिए वो उससे दूर था ताकि वो अपने पैरों पर अच्छे से खड़ी हो सके और अपने बाबा के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजार सके। हीर के हर मिशन की कामयाबी पर उससे उसे तोहाइफ़ और मुबारकबाद भेजी थी। वो उससे दूर ज़रूर था, लेकिन उसकी हर खुशी और गम का हिस्सा था। उसकी इतनी कुर्बत हीर के लिए जानलेवा थी, मगर फिर भी वो अपनी धड़कनों को काबू करते हुए बोलने लगी, रेड कलर निशानी है मोहब्बत की। उससे कहकर हसाम के माथे पर अपने लब रखे, इश्क की। उससे कहकर उसके गालों को सहलाया, दुश्मनी की। ये कहते हुए हीर के लहजे में सर्द महरी आसम हुई तो हसाम ने नरमी से उसके गालों को सहलाया ताकि वो रिलैक्स रहे।
खतरे की। वो उसकी गोल्डन ब्लूइश आंखों में देखती हुई बोली, पावर मतलब सब कुछ काबू करने की। वो चमकती हुई आंखों से बोली तो हसाम के भी लब मुस्कुराए। पैशन, ये वाहिद रंग है जिसमें जुनूनियत भी है। वो अपने लबों पर ज़ुबान फेरते हुए बोली तो हसाम ने नीचे की जानिब झुककर उसके होंठों के किनारों को हल्का सा अपने लबों से छुआ। गुस्से की। वो उसी गुस्ताखी पर ब्लश करते हुए उससे घूर कर बोली,
लगता है बहुत रिसर्च की है।
हसाम ने उसके चेहरे से बालों को कान के पीछे करते हुए कहा, जाते वक्त एक यही काम तो तुम कहकर आए थे, इसलिए हर काम से पहले इस रंग को सोचा है, उसके अंदर छुपे मानू को ढूंढा है।
इतनी ताबेदारी?
वो आईब्रो उचका कर बोला, जबकि उसकी आंखों में शरारत साफ झलक रही थी। अच्छी बीवियाँ ताबेदार ही होती हैं। वो उसके सीने पर पंच मारते हुए बोली तो खिलखिलाकर हंस गया। वैसे भी इन दो सालों में सिर्फ तुम्हारी बातें ही तो मेरे पास थी, उन्हीं के सहारे तो जिया है मैंने। पल में उसकी आंखें बरसने लगी थी।
हीर प्लीज़ मत रो, मैं आइंदा तुम्हारे खड़ूस बाप की बात।
खबरदार जो तुमने बाबा को कुछ कहा। वो भीगे लहजे में उसे घूरती हुई बोली।
हाय, ये पापा की परियों वाले रूप।
वो शोख लहजे में बोला तो हीर ने उसके बाजू पर चुटकी काटी। हसाम, उससे वार्न किया तो वो उसे कमर से पकड़कर खुद के सीने में छुपा गया।
अच्छा, क्या बता रही थी रेड कलर के बारे में?
वो उसकी तवज्जो वहाँ से हटाता हुआ बोला, हसाम तुम्हारी टीम बता रही थी तुम्हें अपने दुश्मनों से red ishq है, मुझसे कौन सा है? वो उसके बालों में उंगलियां चलाते हुए पूछने लगी।
तुमसे भी red ishq ही है?
दोनों से एक जैसा? उससे पूछते हुए आईब्रो उचकाया।
ना मेरी जान, तुम्हारे लिए रेड में दीवानगी, पागलपन, कुर्बानी, romance और मोहब्बत शामिल है, जबकि दुश्मनों के लिए इसमें दुश्मनी, खतरा, गुस्सा, पावर, एनर्जी और भूख शामिल है।
वो एक एक लफ्ज़ पर जोर देता हुआ बोला, भूख? ने नासमझी से पूछा।
हम्म, दुश्मनों को निकलने या उनका खात्मा करने की भूख।
मुझे भी इस दुनिया के दरिंदों से red ishq है हसाम, मेरा भी दिल करता है उन ज़ालिमों का नामो निशान इस दुनिया से मिटा दूँ। उसके बताने पर वो भी जोशीले लहजे में बोली,
मेरी जान, अब तो तुम्हारे पास ओहदा एजेंट फिफ्टीन और रॉयल्स का खिताब भी है। दोनों को इस्तेमाल करके अपने मुल्क और दुनिया की मिट्टी को दुश्मनों से पाक करो। और हाँ प्लीज़ अपनी जान की लाजमी हिफाजत करना, क्योंकि कोई इनके सहारे जी रहा है।
वो मोहब्बत से चूर लहजे में बोला तो हीर के दिल ने एक बीट मिस की। Same to you mister agent twenty three. Hassam कुछ कहने के बजाय उसी गर्दन पर झुका और वहाँ अपना लम्स छोड़ने लगा। हसाम स्टॉप, अभी मेरी रुखसती नहीं हुई। वो उकलाते हुए उसे खुद से दूर करते हुए बोली तो वो मुंह बनाकर रह गया।
यार ये रुखसती ज़रूरी है क्या?
वो पोट बनाकर पूछने लगा, जी बस दस दिन की ही तो बात है, ठीक दसवें दिन बाबा ने तुम्हें रुखसती का बोला हुआ है, फिर तुम मुझे मेरे घर वालों की मर्जी से ले जाना। वो मासूमियत से बोली तो हसाम उसे घूर कर रह गया।
हाँ तुम्हारे घर वाले, मतलब मेरे दो ससुर और एक सास।
वो जहांज़ेब हीर के असली बाबा और उसके अडॉप्टेड पेरेंट्स आयमा और वहाज का हवाला देता हुआ बोला, जो उसके फूफा फूफो थे। हाँ तो मैं खुशकिस्मत हूँ, मेरे पास दो बाबा और एक माँ है। वो इतराते हुए बोली। बेशक उसे उसके असल बाबा मिल गए थे, लेकिन उसका ये मतलब नहीं था कि वो अपने अडॉप्टेड माँ बाप को भूल जाती, जिन्होंने उसे इतनी मोहब्बतों से नवाजा था। उससे कुछ ही वक्त के बाद सब रिश्तों को फॉर्मल नामों की बजाय असल रिश्तों से बुलाना शुरू कर दिया था, जैसे वहाज को बाबा, शावर अफ़ान और वजदान को चाचू वगैरह।
बेशक वो तो तुम हो। वैसे हाजिक बहुत सर खा रहा है मेरा। उन लोगों ने मेंशन को अभी से दुल्हन की तरह सजाना शुरू कर दिया है।
क्यों ना सजाए, उनके दो बेटों की शादी है। हीर ने हंसते हुए कहा, क्योंकि हीर और असाम के साथ ही ईशाल और हासिक की शादी की भी तारीख फिक्स कर दी गई थी।
मुझे बेसब्री से इंतज़ार है कब दस दिन के अंदर अंदर यह मिशन मुकम्मल हो और फिर मैं तुम्हें तुम्हारे पेरेंट्स की रजामंदी से अपने घर लेकर जाकर पूरे हकूक़ के सर सर पाऊँ तुम्हें अपना बनाऊँ।
वो मायने खेज़ निगाहों से उसे देखते हुए बोला तो ब्लश करने लगी। दस दिन ही की तो बात है असाम।
और ये दस दिन किसी टॉर्चर से कम नहीं। ऊपर से देखो तुम इतने गरीब हो।
उसके रुखसार को अपने लबों से छूकर बोला तो सटपटा कर उसकी गोद से उठकर दूर हुई। ज़्यादा फ्री ना हो अभी, चुप करके मेरे साथ पहले ही मिशन मुकम्मल करें। वैसे आपकी टीम के मेंबर अच्छे हैं। असाम ने उसका हाथ पकड़कर उसे उठाकर इब्तिसाम, इसरार, दानियाल और ज़ीशान का हवाला देते हुए कहा।
हाँ वो बेस्ट है, टीम से ज़्यादा फैमिली है। जब उन्हें पता चलेगा एजेंट पंद्रह उनकी भाभी भी है तो उन लोगों की शक्ल देखने लायक होगी।
वो उसका हाथ पकड़कर खाने की टेबल की जानिब ले जाता हुआ बोला, जहाँ उसने अपने हाथों से हीर के लिए खाना बनाया हुआ था। लेकिन ये हम उन्हें अभी नहीं बता रहे। अभी दस दिन हम लोगों को प्रोफेशनली काम करना होगा, पर्सनल लाइफ सब भूल भाल कर। वो नरमी से बोली तो असाम ने इस बात में सर हिलाया।
ऑफ कोर्स यार, हमारी शादी पर उन्हें पता चलेगा या मिशन के अख्ताम पर। डोंट वरी, मैं अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को मिक्स नहीं करता।
वो एकदम संजीदा हुआ। हाँ वो तो मैंने देखा आज। हीर ने बिरयानी प्लेट में डालकर उसे तंग करते हुए कहा।
दो साल बाद तुम्हें देख रहा था, इतनी जुदाई पर मिलने पर तो पत्थर भी पिघल जाए। मैं तो फिर मामूली से इंसान हूँ।
वो निवाला मुंह में डालता हुआ बोला, इंशाअल्लाह आइंदा ये जुदाई कभी हिस्से में नहीं आएगी। वो पुख्ता लहजे में बोली।
कभी नहीं, आइंदा ऐसा हुआ तो मैं ज़िंदा नहीं रह पाऊंगा हीर। दो साल पहले एक बाप की मोहब्बत के सामने हार गया था, आइंदा नहीं, कभी नहीं। समझ रही हो ना?
उसने उससे यकीन लेना चाहा। हाँ हसाम, ये दिन कभी नहीं आएगा, ऐसा कभी होगा ही नहीं। तुम नहीं जानते मुझे तुमसे कितनी मोहब्बत है। मैं नहीं रह सकती तुम्हारे बिना एक मज़ीद पल भी। ये जुदाई काटी है ताकि तुम हमेशा साथ रहो। तुम्हारे बगैर मैंने ज़िंदगी को गुजारा है, जबकि तुम्हारे साथ मैं इसे जीती हूँ। I love you so much. ये कहते हुए उसकी आंखों से आंसू बहने लगे।
आई लव यू टू मैं बोला।
वो कुर्सी से उठकर जाकर उसकी आंखों को बारी बारी चूमते हुए बोला।
ये लो, कुछ तुम्हारे लिए है।
हसाम ने उसके सामने एक चिट बढ़ाई तो उसके ऊपर दो फ़ोन नंबर और दो ही एड्रेसेस लिखे हुए थे। ये क्या है? वो नासमझी से पूछने लगी।
तुम्हारे दोस्तों के नंबर और एड्रेसेस जो पाकिस्तान में छूट गई थी, तुम उन दोनों को हमारी शादी पर बुलाना। जहाँ तक मुझे उनके बारे में खबर है, माशाअल्लाह वो दोनों ही मैरिड हैं।
हसाम के कहने पर हीर की आंखें भीगने लगी। तुम्हें कैसे पता? मैंने उनसे अब तक राब्ता नहीं किया।
मेरे अपने सोर्सेज हैं।
वो शोख लहजे में बोला तो हीर ने उसके सीने पर पंच मारा। उसे बाहों में उठाकर कॉटेज से बाहर ले गया, जहाँ ठंडी हवा उन दोनों के वजूद से आ टकराई। I love you Hassam, I love you so much. तुम मुझे जीने के लिए ऐसे ज़रूरी हो जैसे ज़िंदा रहने के लिए सांसें। वो उसके सर के साथ अपना सर लगाती हुई मोहब्बत भरे लहजे में बोली।
तुम भी हीर किसी ड्रग से कम नहीं हो मेरे लिए। अब चाहे कुछ भी हो जाए, कोई भी मुश्किल, कोई भी परेशानी, चाहे कोई भी उतार चढ़ाव आए, हम दोनों इसका हमेशा साथ साथ मुकाबला करेंगे।
वो जुनूनियत से बोला, प्रॉमिस? उसे उसके सामने अपनी हथेली फुलाई।
प्रॉमिस मेरी बिम्बोला।
ख़त्म शुद।